अब आपको सेफ करना है तो डिस्टाप पे आकर आपने क्या कर दिया इसको सेफ कर दिया तो कि यह पहले से कोई नाम है इस कान यह क्या कर रहा है और रिजिस्ट कर रहा है तो इसको क्या करना पड़ेगा हमको नाम चेंज करना पड़ेगा हम नाम लिख देते हैं अपना नाम अब इसको सेप कर लिया हमने सेप करने के बाद आप आईए फिर देखेगा यह फाइल आपको सामने दिख जाएगी जो आपने राइट किया हुआ था यह देखिएगा नहीं दिख रहा है यह चीजे आपका वर्ड पर्ड में आ गया अब आते हैं साउंड रिकार्डर में रिकार्डर में आते हैं अब देखिएगा यह चीज है जैसे इसको रिकार्डिंग करना चाहते है तो रिकार्डिंग कर सकते हैं एक दो तीन चार पांच है साथ आट नवदा सी ग्यारा बारा त्रेर चौदर पंद्रह है ना ऐसे करके नाम नेम सेप कर लेते हैं रिकार्डर में ओके अब दुखेगा इसको हम वाइस को संन सकते हैं आप इस तरह आपको साउंड सुनने को मिल जाएगा ओके ठीक दुसरी चीज दिखी जाती है कि अब हमको क्या करना है कि sound recorder के jacket हमने बता दिया sound recorder बता दिया अब हम इड़ Omedia Player की बात करें CoinDotован Bra picture應ет attempt mysterious लिए अगर हम बात करें तो देखते हों कि यह window media player नहीं चाहिए window media player के लिए हम 승 già Forsch खेखे तो यह दिख devraitर करेंगे बेंदव मिढ्टिए हाँ- क्लिक करेंगे दीख लिए अब कर सकते हैं यहां से पॉम्टेश भी सुन सकते हैं कुछ चलाना हो बैज में जिलाना हो यहां से वंटरम है क format हENA यह सारी चीजे हैं जो आप इसको यूज कर सकते हैं तो मिडिया प्लेयर में क्या क्या चीजे होती है प्ले करना है मा लिजिए किसी चीज को लाइबरेरी में आप या सजा सकते हैं लाइबरेरी से वीडियो उठा सकते हैं आप ले सकते हैं अपलोड करके चला सकते हैं तो लिजिक सुनना वो तो म्यूजिक से कर ना सकते हैं यहां से आगर सकते हैं वीडियों लेना है हूँ देखेगा यह वीडियों मेडिया प्लघवल करें खालते हैं। अब नीछे देखेगा निचे हमें को दिखा रहे हैं, छोटा हम करके, यह देखे छोटे में, हमने दिखाया, अब यह देखे निचे जो दिया हुआ है, 1, 2, 3, 4, तो 1st है, 1st को दिया है, इसमें, इसे क्या बोलते हैं, यह हमारा है, प्ले और पॉस बटन है, यही से प्ले भी होगा, और यही से है, previous बटन, यह है, ठीक ना, fast forward बटन, यह है, ठीक ना, mute, mute को मतलब कि हम sound को बंद कर सकते हैं, तो देखे, यहां से बंद कर सकते हैं, ओके, ठीक ना, यहां से mute कर दिया हमने, volume slider को, volume slider को यहां से कम कर सकते हैं, ज्यादा कर सकते हैं, ठीक ना, volume को, और progress bar, ओके, तो progress bar यह progress bar है तो ये window media player का पूरा का पूरा function है जो मैंने आपको बताया है ठीक ना तो window media player बताया हमने wordpad के बारे में बता दिया मैंने है ना तो अब आते हैं opening the gadget gallery में आते हैं तो gadget gallery में आने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा हम आएंगे gadgets के बारे में अब देख रहे होंगे ये calculator है तो ये है calendar आप calendar क्लिक करेंगे तो आप देखे calendar ये सामने आ गया आप watch करिए watch भी आ गई ये CPU meter है ठीक ना ये हम सारा चीच को हम बाहर करते जा रहे है ठीक ना ये देखेगा सा हम बाहर करते जा रहे अब सारे functions को हम बताएंगे ये देखेगे watch है अगर आप देखना चाहते तो time को यहां से आप watch कर सकते है time को मतलब यहां से calendar आप calendar देखना जब भी जुद मैंत देखना है तो आप यहां से month को देख सकते है क्या क्या है इसमें ये वो time बता रहा है